नमस्ते बच्चों, BK PRAVIN DESALE channel में आपका स्वागत है। इस चैनल पर पाँचवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक मैथमेटिक्स सहित और सब्जेक्ट के वीडियो अपलोड कर रहे हैं, तो बच्चों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं विषय हिंदी पाठ क्रमांक आठ बीज इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन करेंगे। प्रश्न एक, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। कोष्टक में दिए गए शब्द अंकुर, पौधा, बीज, कोंपले, काम। एक, किसी नदी के किनारे एक डैश डैश पड़ा था। किसी नदी के किनारे एक बीज पड़ा था। दो, पानी और धूप पाकर डैश डैश फूटा। पानी और धूप पाकर अंकुर फूटा। तीन, डैश डैश देखकर बकरी के मुंह में पानी भर आया। कोंपले देखकर बकरी के मुंह में पानी भर आया। चार, थोड़े दिनों के बाद बीज एक छोटा सा डैश डैश बन गया। थोड़े दिनों के बाद बीज एक छोटा सा पौधा बन गया। पाँच, अब मैं तुम सबके डैश डैश आ सकता हूँ। अब मैं तुम सबके काम आ सकता हूँ। प्रश्न दो, निम्नलिखित वाक्यों में से सही वाक्य के सामने सही और गलत वाक्य के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। एक, पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा। उत्तर सही। दो, कोंपले देखकर बकरी की आंखों में पानी आ गया। उत्तर गलत। तीन, गाय ने पौधे को खा लिया। उत्तर गलत। चार, पेड़ की बात सुनकर सब खुश हो गए। उत्तर सही।
प्रश्न तीन, निम्नलिखित वाक्यों को क्रमबद्ध करके पुनः पढ़ो। एक, पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा। दो, किसी नदी किनारे एक बीज पड़ा था। तीन, अब मैं तुम सबके काम आ सकता हूँ। चार, उसकी डालें बड़ी बड़ी हो गई। उत्तर, एक, किसी नदी किनारे एक बीज पड़ा था। दो, पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा। तीन, उसकी डालें बड़ी बड़ी हो गई। चार, अब मैं तुम सबके काम आ सकता हूँ। प्रश्न चार, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। एक, बीज कहाँ पड़ा था? उत्तर, बीज किसी नदी के किनारे पड़ा था। दो, पानी और धूप पाकर बीज पर क्या असर हुआ? उत्तर, पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा। तीन, कोंपले देखकर किसके मुंह में पानी भर आया? उत्तर, कोंपले देखकर बकरी के मुंह में पानी भर आया। चार, पौधे ने गाय से क्या कहा? उत्तर, पौधे ने गाय से कहा कि मुझ में डाल पात होने दो, तब तुम मुझे खाना। पाँच, एक दिन फिर पेड़ के पास कौन कौन आया? उत्तर, एक दिन फिर चिड़िया, बकरी और गाय पेड़ के पास आई। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखिए। एक, बीज ने चिड़िया से क्या कहा? उत्तर, बीज ने चिड़िया से कहा कि जमीन में गड़कर जब वह थोड़ा बड़ा हो जाए, उसमें डालियाँ और पत्तियां निकल आए, तब चिड़िया उसे खा ले।
दो, पेड़ ने अंततः चिड़िया, बकरी और गाय से क्या कहा? उत्तर, पेड़ ने अंततः चिड़िया, बकरी और गाय से कहा, मैं ही बीज हूँ, मैं ही अंकुर हूँ, मैं ही पौधा हूँ, मैं ही पेड़ हूँ। अब मैं तुम सबके काम आ सकता हूँ। प्रश्न छह, समानार्थी शब्द लिखो। एक, सरिता, समानार्थी शब्द नदी। दो, धरती, समानार्थी शब्द जमीन। तीन, नीर, समानार्थी शब्द पानी। चार, दिवस, समानार्थी शब्द दिन। पाँच, वृक्ष, समानार्थी शब्द पेड़। प्रश्न सात, विरुद्धार्थी शब्द लिखो। एक, थोड़ा, विरुद्धार्थी शब्द बहुत। दो, बड़ा, विरुद्धार्थी शब्द छोटा। तीन, चलो, विरुद्धार्थी शब्द रुको। चार, गया, विरुद्धार्थी शब्द आया। पाँच, रात, विरुद्धार्थी शब्द दिन। तो बच्चों, आज हमने बीज इस पाठ के स्वाध्याय का अध्ययन किया। Thank you.